हम और आप दिगंबर जैनाचार्य श्री पूज्यपाद स्वामी विरचित JAIN VYAKRAN कातन्त्र रूपमाला का अध्ययन कर रहे हैं। आचार्य श्री सर्ववर्म कृत यह व्याकरण जिसका प्रसंग व्यंजनांत स्त्रीलिंग, पुरुषलिंग और नपुंसक लिंग में हो जाने के बाद अब हमारे बीच में ऐसा शब्द आता है जो लिंग से रहित है, जिसमें लिंग से कोई परिवर्तन जिसका नहीं होता है। तीनों लिंगों में जो समान रूप से एक ही शब्द रहता है उसको बोलते हैं अलिंग। ऐसे अलिंग शब्द हमारे बीच में है युष्मत और अस्मत। ये अध्याय है, ये नया चैप्टर है और इसमें केवल दो ही शब्दों के प्रयोग अलग-अलग सूत्रों के माध्यम से आपके बीच में समझाए जा रहे हैं। ये भी व्यंजनांत हैं, सर्वनाम संज्ञक शब्द हैं। युष्मत माने होता है तुम, तुम का मतलब होता है सामने वाला व्यक्ति। इसके लिए जब धातु का प्रयोग करते हैं तो मध्यम पुरुष में जो सी, तस, थस और थ विभक्तियां आती हैं उनका प्रयोग किया जाता है। अस्मत् माने होता है मैं, अहम, आवाम, वयम। और धातुओं में उस्मत उत्तम पुरुष का प्रयोग अस्मत् शब्द के साथ किया जाता है और मध्यम पुरुष का प्रयोग युष्मत शब्द के साथ किया जाता है। ये दोनों शब्दों की प्रक्रिया एक साथ एक ही सूत्र के साथ सिद्ध होती है। युष्मत माने तुम, कोई महिला भी हो सकती है। युष्मत माने तुम, पुरुष भी हो सकते हैं। और तीसरा लिंग युष्मत माने तुम हो सकते हो। अस्मत माने मैं, हम दोनों, हम सब, तो जो मैं हूं वो कहने वाली एक महिला भी हो सकती है, मैं हूं ये कहने वाला कोई पुरुष भी हो सकता है और तीसरा लिंग भी हो सकता है। ऐसे युष्मद और अस्मद शब्द जो आपके बीच में आ रहा है, इसको सामान्य बोलचाल की भाषा में त्वम भवसी, माने भू धातु का प्रयोग मध्यम पुरुष के एक वचन में किया है, तो त्वम भवसी का मतलब तुम होते हो, और युवाम भवता तुम दोनों होते हो, यूयम भवत तुम सब होते हो। अस्मत् शब्द का प्रयोग यदि हम करते हैं तो प्रथमा में अहम, आवाम, वयम ये शब्द हमारे बीच में आएंगे। अहम भवामी, मैं होता हूं, आवाम भवावाह, हम दोनों होते हैं, वयम भवावाह, हम सब होते हैं। यहां पर आवाम के साथ में भवावह और वयम के साथ में भवामाह ये प्रयोग होते हैं। धातुएं बदल सकती हैं, प्रयोग उनका वही रहेगा, लेकिन युष्मद और अस्मद शब्द का जहां प्रयोग नहीं होगा, जहां आप शब्द के साथ प्रयोग किया जाएगा तो आप माने भी सामने वाला व्यक्ति होता है, पर यहाँ पर युष्मद शब्द का प्रयोग नहीं होने के कारण यहाँ पर अन्य पुरुष का प्रयोग किया जाएगा। जैसे भवान भवती, अब यहाँ पर भवान माने आप होता है, तो आप जो सामने वाला व्यक्ति है उसको सम्मान पूर्वक जब बोला जाएगा तो यहाँ अन्य पुरुष का प्रयोग होगा, भवान भवती। अगर किसी का नाम लिया जाता है जैसे अरुणाः भवती ही, अरुण नाम के कोई सज्जन हैं, थर्ड व्यक्ति है, वे होते हैं। गच्छति जाते हैं, माने तुम और मैं, इन दो शब्दों का प्रयोग जहां किया जाता है वहां मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष धातु संबंधी कार्य होता है, लेकिन मैं और तुमको छोड़कर अन्य किसी का नाम थर्ड व्यक्ति का प्रयोग किया जाता है तो वहां पर अन्य पुरुष होता है जिसको बोलते हैं प्रथम पुरुष। जैसे सा भवती, भवान भवती। अब यहाँ पर भवान में स्त्रीलिंग भी शब्द हो सकते हैं तो भवती भवती, आप होती हैं। इसी प्रकार से युष्मद और अस्मद शब्द जो आपके बीच में चल रहे हैं, जिसको अलिंग कहा गया है, इस अलिंग रहने वाले शब्दों को सर्वप्रथम जो विभक्तियां हमारे बीच में प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी है, उनके रूपों को पहले सामने स्मरण कर लेना चाहिए, कंठस्थ कर लेना चाहिए, एक कागज पर चार्ट में बना के रख लेना चाहिए, ताकि हमें किस शब्द की सिद्धि करनी है। हमें जो शब्द बनाना है वो पहले हमारे सामने रहेगा तो सूत्र का भाव, सूत्र का अर्थ स्पष्ट होता चला जाएगा। युष्मद और अस्मद शब्द सामान्य शब्द से भिन्न है। सामान्य शब्दों में एक जैसा ही कार्य सभी विभक्तियों में लगभग हो जाता है, लेकिन यहाँ प्रत्येक विभक्ति के साथ में नया सूत्र लगेगा, नया कार्य होगा। और यहाँ तक कि बहुवचन में जहाँ भ्यस विभक्ति लेकर आएंगे, वहां चतुर्थी में भ्यस विभक्ति के आने पर कुछ नया रूप हमारे बीच में आएगा। पंचमी में भ्यस विभक्ति के आने पर हमारे बीच कुछ नया शब्द आएगा। तो प्रत्येक विभक्तियों के आने पर नया नया कार्य होता है। इसीलिए मेरा निवेदन सभी जिज्ञासुओं से कि इस अलिंग प्रकरण को समझने के पूर्व हमें युष्मद और अस्मद शब्दों को स्मरण कर लेना चाहिए। यथा युवाम यूयम प्रथमा, त्वाम युवाम युष्मान द्वितीया, त्वया युवाभ्याम युष्माभिः तृतीया, तुभ्यं युवाभ्याम युष्मभ्यं चतुर्थी, त्वत् युवाभ्याम युष्मत् पंचमी, तव युवयोः युष्माकं षष्ठी, त्वयि युवयोः युष्मासु सप्तमी, ये युष्मत शब्द के रूप थे। इसी प्रकार से अस्मत् माने मैं शब्द के प्रयोग में अहम, आवाम, वयम प्रथमा, माम, आवाम, अस्मान द्वितीया, मया, आवाभ्याम, अस्माभिः तृतीया, मह्यम, आवाभ्याम, अस्मभ्यम चतुर्थी, मत, आवाभ्याम, अस्मत् पंचमी, मम, आवयोः, अस्माकम षष्ठी, मयि, आवयोः, अस्मासु। ये दोनों शब्दों के प्रयोग पहले अपने को स्मरण में रहना चाहिए और विभक्ति अनुसार सर्वप्रथम सी औ जस अम औ सस टाभ्याम भेस ङेभ्याम भ्यस गसीभ्याम भ्यस गस ओस आम गी ओ सुप, इन सभी विभक्तियों को क्रम क्रम से आपके बीच में लेकर आते हैं और दोनों शब्दों की प्रक्रिया एक साथ चलेगी, दोनों शब्दों में एक साथ आदेश होगा एक ही सूत्र के माध्यम से। तो युष्मत धन सी, अस्मत धन सी, ये दकारांत शब्द हैं, इन दोनों के अंत में दकार है। तो युष्मत धन सी, अस्मत धन सी, ये प्रथमा का एक वचन है। अब यहाँ पर एक वचन में हमें क्या काम करना चाहिए उसके लिए सूत्र हमारे बीच में आता है। अब एक वचन का कथन करने का मतलब ये है कि प्रथमा का एक वचन, द्वितीया का एक वचन, तृतीया का एक वचन, चतुर्थी का एक वचन, पंचमी, षष्ठी और सप्तमी के एक वचन में जो आदेश इस सूत्र के माध्यम से किए जाने हैं वह आपके बीच में दर्शाए जाएंगे। कहीं ये सूत्र नहीं लगेगा जिसके अपवाद स्वरूप उन शब्दों को कुछ नया आदेश हो जाएगा, वह सनई सनई चर्चा आपके मध्य हम करते रहेंगे। तो युष्मत धन सी, अस्मत धन सी, यहाँ पर त्वन मदोरेकत्वे, ये पहला सूत्र हमारे बीच में आता है युष्मत और अस्मत शब्द की सिद्धि करने के लिए।
त्वन्मदो रेकत्वे। एकत्व का मतलब होता है एक वचन में। अब एक वचन किसका हो? प्रथमा का भी हो सकता है, द्वितीया का भी हो सकता है, किसी का भी हो सकता है। एकत्वे वर्तमान योर युष्मत अस्मदोः स्थाने त्वन्मदौ भवतः। अर्थात एक वचन की विवक्षा में वर्तमान युष्मद और अस्मद शब्द के स्थान पर क्रमशः त्वत और मत आदेश होते हैं। अब एक वचन की विभक्तियां प्रथमा में सी, द्वितीया में अम, तृतीया में टा, चतुर्थी में गे, पंचमी में गसी, षष्ठी में गस और सप्तमी में घी विभक्ति होती है। इन सभी विभक्तियों के आने पर युष्मत शब्द के स्थान पर त्वत आदेश और अस्मत् शब्द के स्थान पर मत आदेश होता है। यह सामान्य कथन है। विशेष कथन सी, ङे, ङसी, गस, यानी कि चार जो विभक्तियां आपके बीच में आ रही हैं, उन विभक्तियों के लिए क्रमशः आगे कथन करेंगे, यानी कि उनमें कुछ परिवर्तन आएगा। अभी अपन सी विभक्ति लेकर आए हैं, सी विभक्ति में भी कुछ परिवर्तन आएगा। तो ये सूत्र जो कार्य करेगा, द्वितीया के एक वचन अम, तृतीया के एक वचन टा और सप्तमी के एक वचन गी विभक्ति के लिए उपयोगी है। यानी कि त्वन मदोरेकत्वे यहाँ पर इस सूत्र की प्राप्ति हमें करना है। इससे कार्य नहीं हुआ है, लेकिन इसने अपना काम ये कर दिया कि इसने बता दिया, संदेश दे दिया, तो आगे उन विभक्तियों के स्थान पर कुछ काम होना है, इसलिए त्वन मदोरेकत्वे हम सूत्र की प्राप्ति करते हैं। अगला सूत्र हमारे बीच में आता है त्वमहम सौ सा विभक्तयोः। सौ माने सी विभक्ति के होने पर, जो अभी हमारा चैप्टर चल रहा है, हमारा अध्याय चल रहा है, जो हमारी विभक्ति चल रही है, उस विभक्ति ही हमारी सी विभक्ति है। और सी का ही सौ, यह सप्तमी विभक्ति के एक वचन में प्रयोग होने से सूत्र का अर्थ होता है सौ। सी विभक्ति के होने पर अब युष्मद और अस्मद शब्द की चर्चा चल रही है, इसलिए युष्मत के स्थान पर त्वम और अस्मत् के स्थान पर अहम आदेश होता है सा विभक्तयो हो, अर्थात विभक्ति सहित, माने सी विभक्ति और युष्मत शब्द, इन दोनों के स्थान पर त्वम आदेश होता है, सी विभक्ति और अस्मत् शब्द, इन दोनों के स्थान पर अहम आदेश होता है।
त्वन्मदो युष्मद अस्मदोश्च सौ सविभक्तयोः त्वम अहम इति एतौ भवतः यथा संख्यम। यथा संख्या माने जिस क्रम से शब्द हमारे और आपके बीच में दर्शाए जा रहे हैं, उन्हीं शब्दों के अनुसार सी विभक्ति सहित युष्मत के स्थान पर त्वम आदेश होता है और अस्मत के स्थान पर अहम आदेश होता है। तो पहला प्रथमा का एक वचन में अपने आप शब्द बन जाता है त्वम और अहम। त्वम और अहम ये दोनों शब्द हमारे बीच में बन जाते हैं। अब बात ये आती है, प्रश्न ये आता है, शंका समाधान ये किया जाता है कि पहला सूत्र हमारे बीच में आया त्वन मधुरेकत्वे, उसमें कुछ नहीं लिखा कि युष्मत शब्द के स्थान पर होता है कि अस्मत शब्द के स्थान पर होता है। यह भी सूत्र हमारे बीच में आया त्वम अहम सौ सविभक्तयो, इसमें भी कुछ नहीं लिखा है कि युष्मत शब्द के स्थान पर होता है कि अस्मत शब्द के स्थान पर होता है। तो ये हमारा 346 नंबर का सूत्र चल रहा है। आगामी सूत्र तीन सौ उनसठ नंबर का जब हमारे बीच में आएगा, युष्मदस्मदो पदम पदात षष्ठी चतुर्थी द्वितीया सुबस नसौ, इस सूत्र में जो 359 नंबर का सूत्र है उसमें सब कुछ लिखा हुआ है युष्मदस्मदो। ऐसे युष्मद और अस्मद शब्द की अनुवृत्ति हमें तीन सौ उनसठ नंबर के सूत्र से लेकर आकर यहां पर लगानी है। तो त्वम और अहम यह प्रयोग सिद्ध हो जाता है। अब त्वम और अहम प्रयोग सिद्ध हो जाने के बाद में द्विवचन की विवक्षा में युष्मत शब्द से अविभक्ति आएगी और अस्मत शब्द से अविभक्ति आएगी। क्रम क्रम से एक एक विभक्ति आती जाएगी। अभी तो प्रथमा का एक वचन त्वम और अहम जो डायरेक्ट आदेश हो गया है, विभक्ति सहित प्रकृति सहित दोनों के स्थान पर युष्मत के स्थान पर त्वम और अस्मत के स्थान पर अहम आदेश हुआ है। अब द्विवचन की विवक्षा में जब औ विभक्ति आएगी, प्रथमा का द्विवचन औ और द्वितीया का द्विवचन औ, इन दोनों विभक्तियों के आने पर हमारे बीच में नया सूत्र आता है युवा वौ द्विवाची सु।
अब यहाँ पर फिर वही हमें ध्यान रखना है कि तीन सौ उनसठ नंबर के सूत्र में जो युष्मद अस्मदो पदम पदार्थ षष्ठी चतुर्थी द्वितीया सु वस नसौ, ये सूत्र से युष्मद और अस्मद शब्द की अनुवृत्ति को लेकर आना है। तो द्विवाची सु का मतलब हो गया द्विवचन में, उधर एकत्व लिखा था तो यहाँ पर द्विवाची सु माने द्विवचन की विवक्षा में, तो द्विवचन की विवक्षा में औ औ भ्याम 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 ओस और ओस, ये द्विवचन की विभक्तियां कहलाती हैं। इन द्विवचन की विभक्तियों के आने पर युष्मत शब्द के स्थान पर यो आदेश होता है और अस्मत् शब्द के स्थान पर आव आदेश होता है, युव और आव। अब ये ध्यान अपने को ये रखना है कि पूरे युष्मत शब्द के स्थान पर ये युव और आव आदेश होता है या कुछ परिवर्तन है, तो उसके लिए एक आगे हमारे बीच में सूत्र आएगा, एसाम विभक्त्यावंत लोपाः। वह कहता है कि इन विभक्तियों के अंत का लोप होता है। अब अंत के लोप करने पर भी परेशानी यह है कि अंत में दा है, उस दा का लोप करना है कि अंत में स्वर जो सहित है उस अद का लोप करना है। तो जहां जिसका लोप किया जाएगा उसके अनुसार ही यहाँ पर आदेश होगा। तो उसके लिए परिभाषा आएगी, सूत्र आएगा, आदिर लोपो अंत लोपस्य मध्य लोपस्य तथैव च विभक्ति पद वर्णानाम दृश्यते सार्ववर्मिके। ये श्लोक है, यह श्लोक सूत्र नंबर 355 की टीका में हमें प्राप्त मिलेगा, जिसका अर्थ आगे के सूत्रों में आएगा। आदि लोपोन्त लोपश्च मध्य लोपस्तथैव च विभक्ति पद वर्णानाम दृश्यते सार्ववर्मिके। ये श्लोक हमारा पीछे जा चुका जो आपके बीच में आया। ये दिख रहा है आदि लोपो मध्य लोपस्य मध्य लोपस तथैव च। इस श्लोक का जो भाव है वो श्लोक का भाव आपको क्रम क्रम से बीच में आता चला जाएगा। तो यहाँ पर युष्मत शब्द के स्थान पर यो आदेश और अस्मत् शब्द के स्थान पर जो आव आदेश करना है वो हमें केवल युष्म के स्थान पर करना है। माँ पर्यंतम माने युष्मत का जो माँ है उस पर्यंत हमें युव और आव आदेश करना है। और आव और आ, आ, आदेश करने पर, युव और आव आदेश करने पर आगे की प्रक्रिया हमारे बीच में आती है। तो अब हमारी स्थिति हो गई युव धन अद धन औ, क्योंकि हमने युष्मत के युष्म के स्थान पर आदेश किया युवावो द्विवाची सु, द्विवचन के होने पर युव और आव आदेश किया है तो युव धन अद धन औ, आव धन अद धन औ। अब यहाँ पर एसाम विवक्तावंत लोपाहा, ये 350 नंबर का सूत्र है। उस सूत्र के माध्यम से अद का लोप हो जाएगा। जो युष्मत शब्द में से अद बचा है, अस्मत शब्द में से अद बचा है, ये एसाम विवक्तावंत लोपाहा, इस सूत्र के माध्यम से उसका लोप हो जाएगा। अब हमारी स्थिति है युव धन औ, आव धन औ। अब यहाँ पर ओकारे औ औकारे च सूत्र की प्राप्ति है। जो युव में रहने वाला आ और औ को जोड़ देगा तो युवौ, और आव में रहने वाला आ और औ को जोड़ देगा तो आवौ। ऐसा प्रयोग बनने के लिए सूत्र की प्राप्ति है ओकारे औ औकारे च। इस सूत्र से काम नहीं करना है, केवल प्राप्ति करना है। और प्राप्ति हो जाने के बाद में पीछे हम चलते हैं, 348 नंबर का सूत्र हमारे बीच में है अमौचाम, 348 नंबर का सूत्र जो हमारे क्रम से चल रहा है, उस क्रम के सूत्र पर हम पहुंच जाते हैं। और वह सूत्र कहता है युष्मत अस्मदादिभ्यः परा अम औ चा आम भवती। जो युष्मत और अस्मत शब्द से परे हुए जो अम विभक्ति है, अम माने द्वितीया का एक वचन और औ माने प्रथमा और द्वितीया का द्विवचन औ, तो सूत्र लगता है अमौचाम। ये सूत्र कहता है कि युष्मत और अस्मत से परे हुए जो अम विभक्ति है उसको आम आदेश होता है, औ विभक्ति है उसके स्थान पर भी आम आदेश होता है। तो यहाँ औ जो था उस औ के स्थान पर आम आदेश हो जाएगा, युव धन आम, आव धन आम। अब यहाँ पर समाना सवर्णे दीर्घी भवती परस्य लोपम सूत्र के माध्यम से दीर्घ आदेश किए जाने पर युवाम और आवाम प्रयोग सिद्ध हो जाता है।
शेष चर्चाएं बहुवचन की जस विभक्ति के आने पर अगले सत्र में आपके बीच में चर्चा करेंगे। अभी प्रथमा का एक वचन और द्वितीया का द्विवचन और प्रथमा का द्विवचन, ये प्रयोग दो हमारे बीच में सिद्ध हुए हैं, एक अहम, एक आवाम, एक त्वम और एक युवाम। तुम, तुम दोनों, मैं, हम दोनों। अब बहुवचन की चर्चा हम आपसे अगले सत्र में करेंगे। तो इन सूत्रों को ध्यान रखना है, आगे और पीछे सभी सूत्रों को स्मरण करना है। आज हमने सर्वप्रथम त्वन मदोरेकत्वे, ये पहला सूत्र हमारे बीच में आया जिसकी हमने केवल प्राप्ति की। फिर सूत्र हमारे बीच में आया त्वमहम सौ सा विभक्तयो, इस सूत्र से हमने काम कर दिया, आदेश कर दिया, पूरा का पूरा रूप बना लिया रेडीमेड, त्वम और अहम। उसके बाद हमारे बीच में सूत्र आया युवावौ द्विवाची सु, और उसके बाद सूत्र हमारे बीच में आया अगला अमौचाम। लेकिन इन दोनों सूत्रों के माध्यम से हमें 350 नंबर का सूत्र स्मरण करना है, एसाम विभक्ता वंत लोपाः। उस सूत्र का स्मरण करते हुए शब्दों की सिद्धि करना है। शेष चर्चा अगले सत्र में। वंदना, जय जिनेन्द्र, सबको यथायोग अभिवादन।